इस कार्यक्रम के प्रसारण सहयोगी हैं सौभाग्य कोहिनूर श्रीमान संजय जैन, श्रीमती ममता जैन परिवार, ग्रेटर कैलाश दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री मनीष जैन, श्रीमती ऋतु जैन, गरिमा जैन, लक्ष्य जैन परिवार, राणा प्रताप बाग दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री तरंग जैन, श्रीमती तनु जैन, इताशा जैन, एकांश जैन परिवार, जैन कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री अश्विनी जैन, श्रीमती निशा जैन, ऋतिका जैन, स्वस्ति जैन, सिद्धांत जैन परिवार, सीसी कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री वीरेंद्र जैन, श्रीमती मुकेश जैन, साकेत दिल्ली। सौभाग्य भक्त राजीव जैन, श्रीमती रीटा जैन, विजयनगर दिल्ली।
महानुभाव, इंसान कितना भी गोरा क्यों ना हो, लेकिन जब उसकी नजर निकालने की बात आती है, उसको नजर ना लगे यह जब सोचा जाता है तो उसके मस्तिष्क पर काला टीका लगाया जाता है। क्योंकि सुंदरता कितनी है यह महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन सुंदरता जीवन भर विचारों की कितनी सुंदर है यह बड़ी महत्वपूर्ण है। शरीर से आदमी रूपवान है, लेकिन जीवन से गुणवान है कि नहीं यह बड़ा महत्वपूर्ण होता है। रूप बहुतों के पास था, लेकिन गुण हर किसी की ओर नहीं पाया जाता। आपने चक्रवर्ती का उदाहरण सुना है कि जब वह एक अवस्था में थे तो देवों ने प्रशंसा की कितना सुंदर रूप है, देवों ने प्रशंसा करी कितना सुंदर रूप है। तो उन्होंने कहा अभी मैं जब तैयार होकर आऊंगा जब देखना, और जब उनको देखा तो सुंदरता का मजा ही नहीं रहा। तो कहने का तात्पर्य है कि जब चक्रवर्ती जैसे लोग जो कितने खंड के अधिपति हैं, छह खंड के अधिपति, कितने हाथी, कितने घोड़े, कितने रतन, सब कुछ होने के बाद उनने जब रूप को कुरूप बनाया, अर्थात अपने रूप में आभूषण पहने, तो जो उनका रूपवान था वह समाप्त हो गया। चक्रवर्ती जैसे जीव का, फिर तो हम सब साधारण हैं।
और साधारण भी नहीं है। जीवन में चार तरह के लोग होते हैं। जीवन में चार तरह के लोग होते हैं, तीन तरह के लोग होते हैं, दो तरह के लोग होते हैं और एक तरह के लोग होते हैं। जो एक हैं वह भगवान है। तो जीवन में कुछ तरह के लोग होते हैं। एक तो होते हैं साधारण। क्या होता है साधारण? मतलब सिंपल, ऐसे होता है ना, सिंपल आदमी हो, मामूली आदमी हो, साधारण होते। एक तो होते हैं साधारण, अर्थात जरूरी नहीं कि पैसे वाला है तो साधारण नहीं हो, साधारण कि सादगी पूर्वक भगवान की भक्ति कर रहा है, गुरु की सेवा कर रहा है। और उसके बाद में दूसरे होते हैं धारण, अर्थात दिगंबर साधु। इन्होंने क्या कर लिया? भेष को धारण कर लिया, धारणा मन में कर ली। एक तो साधारण है, एक धारण है, और बचे हुए लोग क्या हैं? सा निकल गया, धा निकल गया, तो क्या बचा? रण रह गया कि अर्थात युद्ध करने वाले हैं। एक तो साधारण है जो अपने कर्मों को काटकर सादगी पूर्वक जी रहे हैं, और एक धारण करके जी रहे हैं, और बचे हुए रण कर रहे हैं, युद्ध कर रहे हैं। तो जीवन में हम कौन सी कैटेगरी में आ रहे हैं, ये बड़ा महत्वपूर्ण बात। तो जीवन में चक्रवर्ती जैसे जीव जिनके छियानवे हजार रानियां, रानी मतलब पत्नी उनकी, छियानवे हजार रानियां। लोग मेरे पास में आते हैं कि महाराज जी आप बताते हो कि चक्रवर्ती कितनी रानियां थी, उनकी इतनी रानियां थी, उनकी इतनी रानियां थी, तो वो कैसे संभालते होंगे? मैंने पूछा शादी हो गई? बोले हाँ। मैंने इसलिए प्रश्न पूछ रहे हो। तो उस, उससे पूछता है कि इतनी सारी रानियों को कैसे संभालते होंगे, यहां तो एक ही नहीं संभल रही है। तो मैंने कहा कि चक्रवर्ती रानियों के साथ में रहते हैं, लेकिन उसके बाद भी पहले प्रभु भक्ति करते हैं, और तुम रानियों के चक्कर में प्रभु भक्ति छोड़ते जा रहे हो। वह रानियों के साथ में रहते हैं, राजमहल में रहते हैं, लेकिन उसके बाद भी क्या करते हैं, प्रभु को गुरु को कभी नहीं भूलते। और हम लोग तो क्या है, पहले तो चक्कर लगाया जा रहा है कि पारसनाथ चालीसा चल रहा है, महावीर चालीसा चल रहा है, वो चल रहा है, वो चल रहा है, और जैसे ही शादी का कार्ड वेदी में आ गया, अर्घम निर्पामती, अर्घम निर्पामती स्वाहा, उसके बाद शादी कार्ड आ गया, वह काम खत्म। तो जितना याद भगवान को उसके पहले कर रहे थे, उसके बाद भी उतना याद करो तो तकलीफ आएगी नहीं। कहते हैं ना, सुख दुख में सुमिरन सब करें, सुख में करे ना कोई, और जो सुख में सुमिरन करे सो दुख काहे को ओए। एक बात मैं हमेशा कहता हूं, किसी गाड़ी से जा रहे हो और गाड़ी में पति पत्नी बच्चे मेहमान रिश्तेदार नाते सब कुछ हैं, आपका टॉमी पप्पू भी साथ में है। टॉमी पप्पू समझते किसे कहते हैं? टॉमी पप्पू जो आजकल आपके साथ में बच्चे से ज्यादा साथ में रहता है, कुत्ता। तो मैं आपको बता रहा हूं वह सब साथ में है, और गाड़ी का ड्राइवर कहता है कि ब्रेक फेल, तो मुंह से क्या आवाज निकलती है? पत्नी साथ में, बच्चा साथ में, कुत्ता साथ में, पूरा परिवार खानदान साथ में, रुपया पैसा सब कुछ साथ में है, सिक्योरिटी गार्ड साथ में है, लेकिन जैसे ही ड्राइवर कहता है ब्रेक फेल, तो मुंह से क्या आवाज आती है? हे भगवान मुझे बचा लो। कोई ये नहीं कहता कि हे भगवान मुझे छोड़ो, इन सबको बचा लो। क्या होता है उस समय? जो शाश्वत है, जो सच है, वह मुंह से निकलता है कि हे भगवान मुझे बचा लो। इसी तरह से है कि समझ लेना कि जब दुख आता है तो कोई भी बचाने वाला नहीं, ईश्वर ही ऐसे हैं, परमात्मा ही ऐसे हैं जो आपको राह दिखा सकते हैं, आपको जो है अच्छी तरह से चला सकते हैं। तो मैंने बात प्रारंभ करी थी कि रूप कैसा भी हो, लेकिन यदि उसमें गुण का समावेश है तो समझ के चलना कि आपका जीवन कल्याणकारी होगा। रूप कैसा भी हो, रूप का कोई महत्व नहीं होता, लेकिन गुण कैसे हैं इनका महत्व जीवन में जरूर हुआ करता है। जिस प्रकार से गुड़ हर व्यक्ति को पसंद है, जो खाने वाला गुड़ होता है ना, गुड़ हर व्यक्ति को पसंद होता है, उसी प्रकार से गुण भी सब व्यक्तियों को पसंद होते हैं। जिस प्रकार से गुड़ में यदि कोई दिक्कत हो जाए तो लोग गुड़ खाना छोड़ देते हैं, उसी प्रकार से किसी व्यक्ति में गुण की जगह दुर्गुण हो जाए तो लोग उससे दूर रहना पसंद करते हैं। हमारे जीवन में हमारा सबका एक ही लक्ष्य होना चाहिए, हमारे सबकी एक ही भावना होना चाहिए कि हे प्रभु, आपके पास तो अतुल्य बल था, अनुपम बल था, इतना इतना बल था कि पूरे साक्षात पूरे तीन लोक को एक उंगली मात्र में उठा सकते थे, एक कनिष्ठा की उंगली से, और हमसे तो घर का दरवाजा भी नहीं खुलता है। यदि घर का दरवाजा टाइट हो जाए तो दो आदमी मिलकर दरवाजा खोल रहे हैं। सोच लीजिए कहां पर एक उंगली से पूरा तीन लोग हिला सकते हैं। एक किंवदंती है। और यहां पर मानते अपने आप को ऐसा है कि हम बहुत कुछ हैं, लेकिन घर का दरवाजा भी नहीं खुल रहा है। तो विचार करिए, गुण कहां पर आएंगे? आप Meri Bhawna पढ़ते हो, गुण ग्रहण का भाव रहे नित दृष्टि ना दोषों पर जाए। गुण ग्रहण का भाव रहे नित दृष्टि ना दोषों पर जाए। लेकिन महाराज जी पढ़ते समय तो बात बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जब, और कई बार तो पढ़ते पढ़ते एक व्यक्ति पढ़ता था Meri Bhawna की, जिसने राग देश का मद जीते सब जान लिया, और पंक्ति आई कि गुण ग्रहण का भाव रहे नित दृष्टि ना दोषों पर जाए। इतने में एक व्यक्ति जो से घंटी बजा रहा था, घंटी बजा रहा था, गुण ग्रहण का भाव रहे नित दृष्टि दोषों पर जा पाए, घंटी बजा रहा। अरे बोले समझता नहीं मैं पढ़ रहा हूं। उसने कहा क्या पढ़ रहे हो? बोले गुण ग्रहण का भाव रहे नित दृष्टि न दोषों पर जाए। तो एक महाराज जी बैठे थे मेरे जैसे, बोले ये भाव बनाओ ना कि घंटी बजा रहा है मंदिर में तो घंटी बजाना चाहिए। क्या होगा पढ़ने से? मात्र पढ़ने से कल्याण नहीं होगा, बल्कि पढ़ने के बाद जीवन में उतारने से कल्याण होगा। और जो व्यक्ति अपने जीवन में पढ़ता है, उतारता है, उसी के बाद उसका जीवन में कल्याण हो पाता है। आज वर्तमान के समय में यहां मंदिर जी में कई और मेरा आना हुआ और कहते हैं कि मंदिर जी में स्वाध्याय बहुत होता है, लेकिन स्वाध्याय करने के बाद आश्चर्य इस चीज का है कि मैं पूछूं कि यहां पर कितने लोग हैं जो प्रतिमाधारी बन चुके हैं। स्वाध्याय वाले तो बहुत हैं, पंडित भी आते हैं, पुजारी भी आते हैं, पढ़ाने भी आते हैं, लेकिन स्वाध्याय करने के बाद में कितने आदमी प्रतिमाधारी बन चुके हैं? है क्या कोई एक आध दो? नहीं बन सकता, क्योंकि जो पढ़ाने वाला है वह खुद व्रती नहीं है। आचार्य कुंद कुंद स्वामी महाराज कहते हैं जो व्यक्ति महाव्रतियों से दो शब्द पढ़ लेता है उसके जीवन का कल्याण हो जाता है, और जो व्यक्ति उसके साथ में पढ़ रहा है कि जो बाहर ठेले में चाय पीता है उसके साथ में पढ़ेगा तो कल्याण होने वाला भी रुक जाएगा। व्रतियों की संगति करोगे व्रती बनोगे, और लिफाफे वालों की संगति करोगे तो लिफाफे इकट्ठे करने वाले बन जाओगे। तो विचार इस बात का करना है कि उनसे पढ़ रहे हो जिनको खुद को चर्या का ज्ञान नहीं है, उनसे पढ़ो जो चर्या का पालन कर रहे हैं तो तो कल्याण होगा। और इनसे पढ़ोगे जो खुद चर्या जानते ही नहीं है, पहचानते ही नहीं है, उनसे क्या होगा? लिफाफे वाले से पढ़ोगे तो लिफाफे इकट्ठा करना सीखोगे, और चर्यावान से सीखोगे, महाव्रती व्रती से सीखोगे तो व्रत धारण करने की भाव जीवन में आएंगे। हो रहा है मंदिर में पंडित स्वाध्याय करा रहा है, वहां से पंडित पढ़ाने आ रहा है, वहां से पंडित पढ़ाने आ रहा है, लेकिन पढ़ने के बाद कम से कम व्रती तो बन जाओ मेरे भाई, प्रतिमाधारी तो बन जाओ। तो बन ही नहीं सकते, क्योंकि वो खुद पढ़ाने वाला व्रती नहीं है तो आपको क्या व्रती बनाएगा। और महाव्रतियों का सत्संग करते हो तो जीवन में महाव्रत नहीं तो कम से कम व्रत धारण करने का भाव तो आता ही है। व्रत धारण करने के मन में भाव तो आते ही हैं। तो हमेशा प्रयास करें कि सालों का कपड़े वाले से पढ़ना और दो लाइन दिगंबर मुनि से पढ़ना, ये सारा का सारा बराबर हो जाता है। जिस प्रकार से एक तराजू में पूरे तीनों लोगों की संपदा रख दो और उसके दूसरे तरफ महामंत्र णमोकार रख दो, तो महामंत्र णमोकार रखने से क्या होगा? हमेशा महामंत्र णमोकार का पलड़ा ऊपर रहेगा, सारी संपदा नीचे हो जाएगी। तो इसी प्रकार से जो चर्या पालन कर रहे हैं, उनकी चर्या किताबों में मत पढ़ो, उनके साथ में रहकर चर्या पालन करने वालों का चरण छूने का प्रयास करो। जो चर्यावान है उनके चरण छू लोगे तो आचरण सुधर जाएगा, और जो खुद चर्या जानते नहीं हो तुम्हें चर्या क्या सिखाएंगे। जिस व्यक्ति को यही मालूम नहीं है कि मेरा जाति कुल शुद्ध है कि नहीं, वो आपको क्या ज्ञान देगा। और हमारे साथ यही हो रहा है। बोले महाराज जी धबला पढ़ लिया। बोले अच्छा। मैंने पूछा धबला की दूसरी किताब में आम्रवन्याय आता है, उसका क्या मतलब होता है? महाराज जी भाग तो सोलह पढ़ लिए, लेकिन दूसरी किताब का तो ध्यान ही नहीं रह गया। क्यों ध्यान रहेगा? क्योंकि जब हम लोग जब क्रियाएं कर रहे हैं, षटखंड आगम पढ़ लिए, धबला पढ़ लिए, सब कुछ पढ़ लिया, लेकिन पढ़ने के बाद में उसको जीवन में उतारने का प्रयास तो नहीं किया। और यदि जीवन में उतारने का प्रयास करते तो जितने पंडित लोग आपको टीवी में, मंदिरों में आके पढ़ाते हैं, उनमें से एक आध तो साधु बनता। हमने इतने सालों में कई मंदिरों में सभाएं देखी हैं, बचपन में घरों में सभाएं देखी हैं, साधु बनने के बाद सभाएं देखी हैं, और सभाओं में इतने तल्लीन आदमी रहते हैं कि उनको ज्ञान ही नहीं होता कि महाराज जी जा रहे हैं आ रहे हैं, हम तो स्वाध्याय कर रहे हैं, स्वाध्याय कर रहे हैं। अरे जो स्वाध्याय कराने वाले लोग हैं उनमें एक आध तो साधु बना दो भाई। किताबों में क्या बता रहे हो कि कैसी चर्या करना चाहिए, प्रैक्टिकल करके बताओ तो आनंद आए। तो जीवन में हमेशा ध्यान रखें कि रूपवान होना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन गुणवान होना सबसे बड़ी बात है। और गुण कहां पर आएंगे? जो गुणी होगा वह आपको गुण देगा। जो खुद निर्गुणी है, जो खुद दुर्गुणी है, वह आपको क्या गुण देगा, वह आपको क्या बैराग की बात बताएगा। जो खुद पूरे ठंड में ऊपर से नीचे तक लबालब कपड़ों से बैठा हुआ है, वह आपको क्या बताएगा कि ठंड का महसूस क्या होता है। ठंड का आवाज करना है तो दिगंबर संतों के पास दिगंबर बन के नहीं जा सकते, लेकिन कम से कम जो ये दूसरी चीजें उनको छोड़ के जाओ तो मालूम चल जाएगा कि दिगंबर मुनि महाराज ठंड गर्मी में विहार कैसे करते हैं। यहां पर बैठना, यहां पर बोलना और यहां पर समझाना, ये बहुत छोटी सी चीज है। तो अपने जीवन में हमेशा रूप तो प्रभु ने दे दिया, चाहे वह सुंदर है, चाहे श्वेत है, चाहे काला है, चाहे लाल है। प्रभु ने रूप देने के बाद गुण को देने की, गुण ग्रहण करने के भाव भी बता दिए, लेकिन अंतर इतना है कि हम क्या कर रहे हैं कि प्रभु ने रूप दे दिया, हम रूप में अटक गए। प्रभु ने रूप देने के बाद गुण की बात भी तो बताई कि गुण ग्रहण भी तो करो, उस गुण ग्रहण को हम लोग ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। तो जीवन का जिस तरह से कहते हैं कि यदि मान लो कपड़ों पर इत्र लगा दिया जाए तो पूरी महफिल में सुगंध आ जाती है। उसी प्रकार से जीवन में इत्र होना हो चल जाएगा, मित्र होना हो चल जाएगा, लेकिन जीवन में यदि गुण आ गए तो समझ के चलना कि आपका क्या, आपके पूरे खानदान का पूरा जीवन महक जाएगा, क्योंकि गुणी व्यक्ति सबको गुणी बना देता है और दुर्गुणी व्यक्ति सभी को दुर्गुणी बना देता है। जिस प्रकार से कहते ना, एक खराब सेव पूरी टोकरी के सेव को खराब कर देता है, लेकिन एक अच्छा सेव सारी खराब टोकरी को अच्छा नहीं कर सकता। उसके लिए तो आपकी समझदारी यह है कि उस अच्छे सेव को उठाओ और कहीं और रख दो। तो इसी प्रकार से जीवन में जो गुणी व्यक्ति है वह यदि गुण दे सकता है तो दे, नहीं तो खुद तो दुर्गुणों से दूर रहने का प्रयास करे तो जीवन का निश्चित रूप से अहर्निश कल्याण हो जाएगा। आज हमारे साथ हो ये रहा है कि यहां पर सेव खराब है, टमाटर सड़ा है, इसका ज्ञान लोगों तक पहुंच ही नहीं पा रहा है। क्योंकि जब शादी पार्टी होती है, एक व्यक्ति आया, बोले महाराज जी मेरा रात्रि भोजन चालीस साल से त्याग है। मैंने कहा बड़े धर्मात्मा हो, मेरा जन्म चालीस साल का नहीं था। दो दिन बाद आया, बोले महाराज जी आज मैं जल्दी जाऊंगा, गुरु भक्ति में बैठ नहीं पाऊंगा। मैंने पूछा क्यों? बोले शादी में जाना है। रात को साढ़े सात बजे बोल रहा है मुझे शादी में जाना है। मैंने कहा क्यों? आप तो कल बोले थे मेरा चालीस साल से रात्रि भोजन का त्याग है। तो बोले नहीं बात जाना तो पड़ता है। तो मैंने कहा भाई जब खाते नहीं तो जाते क्यों? बोले संसार में रह रहा हूं तो संसार की व्यवस्था भी तो नहीं बनना पड़ेगी। क्या हो रहा है? अनुमोदना कर ली पाप के भागी तो बन गए, अनुमोदना जब कर ली तो पाप का भागी तो बन गए। प्रयास करो जहां तक संभव हो बचो, जितना संभव हो उससे बचने का प्रयास करो, जीवन का कल्याण होगा और मोक्ष मार्ग आपका प्रशस्त होगा। इति अल्पम गुरुदेवाचार्य सिद्धांत सागर जी महाराज की।
इस कार्यक्रम के प्रसारण सहयोगी हैं सौभाग्य कोहिनूर श्रीमान संजय जैन, श्रीमती ममता जैन परिवार ग्रेटर कैलाश दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री मनीष जैन, श्रीमती ऋतु जैन, गरिमा जैन, लक्ष्य जैन परिवार राणा प्रताप बाग दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री तरंग जैन, श्रीमती तनु जैन, इताशा जैन, एकांश जैन परिवार जैन कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री अश्विनी जैन, श्रीमती निशा जैन, रितिका जैन, स्वस्ति जैन, सिद्धांत जैन परिवार सीसी कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री वीरेंद्र जैन, श्रीमती मुकेश जैन, साकेत दिल्ली। सौभाग्य भक्त राजीव जैन, श्रीमती रीटा जैन, विजयनगर दिल्ली।